Hello friends, welcome back to new video. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके भी टेक्नो फ़ोन में इनकमिंग कॉल रिसीव नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है। गाइस, क्या हो रहा है कि बहुत सारे फ़ोन में अभी क्या हो रहा है, इनकमिंग कॉल रिसीव नहीं हो रही। कोई भी अननोन नंबर से अगर इनकमिंग कॉल हम करते हैं अपने फ़ोन पर, तो हमारे फ़ोन पर जो इनकमिंग कॉल है रिसीव नहीं होता है। और ऐसा बहुत सारे फ़ोन के साथ हो रहा है और यहाँ पर बहुत सारे नंबर्स के साथ तो नहीं हो रहा है। जैसे कि मान लीजिए कुछ नंबर है जिस पे हमारा कॉल रिसीव हो जा रहा है, बट बहुत सारे नंबर पर हमारा कॉल रिसीव नहीं हो रहा है। तो अभी क्या करना है इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में 3 स्टेप बताऊंगा जिसको आपको फॉलो करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में इस तरह का प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में डायलर को ओपन कर लेना है, जो कि आपके फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट डायलर होना चाहिए, उसे आपको ओपन कर लेना है। इस तरह से हम डायलर को ओपन कर लेंगे और यहाँ पर आपको ऊपर की साइड 3 डॉट मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ब्लॉक नंबर्स। ब्लॉक नंबर्स पे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो जिन भी नंबर को हमने ब्लॉक कर रखे होंगे वो सारे नंबर आपको यहाँ पर शो कर जाएंगे। बट यहाँ पर क्या होता है कि एक और ऑप्शन आपको शो करेगा, unknown block calls from unidentified callers. तो इसको अगर आपने ऑन रखा होगा तो आपके फ़ोन में जो भी अननोन नंबर से कॉल आएगा, जिस भी नंबर को आपने अपने फ़ोन में सेव नहीं कर रखा है उस नंबर से अगर कॉल आएगा तो आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक ब्लॉक हो जाएगा और आपको रिसीव नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, इस ऑप्शन को ऑफ कर देना है। आप जैसे ही इसको ऑफ कर देंगे अभी आपके फ़ोन पर जो भी अननोन नंबर से कॉल आएंगे वो रिसीव हो जाएंगे। अगर इतना करने के बाद आपके फ़ोन में रिसीव नहीं हो रहा है तो आपको अब सेकेंड स्टेप करना है। सेकेंड स्टेप करने के लिए हमें बैक चले आना है होम स्क्रीन पर और अभी आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। फ़ोन में सेटिंग को ओपन करेंगे और यहाँ पर आपको एक ऐप्स का ऑप्शन दिख जाएगा, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन कुछ भी आपके फ़ोन में शो कर सकते हैं। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे और अभी आपको ऐप मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च कर लेना है फ़ोन डायलर। जो भी आपके फ़ोन में सिस्टम का डायलर होगा आपको उसको यहाँ पर सर्च कर लेना है और ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज यूसेज का ऑप्शन शो कर जाएगा। स्टोरेज यूसेज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन आपको शो कर जाएगा। आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको अपने फ़ोन की डेटा को क्लीन कर लेना है, सॉरी डायलर के डाटा को क्लीन कर लेना है। इतना कर लेंगे हमारा सेकंड स्टेप डन हो जाएगा। अभी आपके फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम था फिक्स हो जाएगा। फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको अब थर्ड स्टेप करना है। थर्ड स्टेप करने के लिए आपके फ़ोन में जो भी डायलर होंगे उसको सेलेक्ट कर लेना है। लाइक आपके फ़ोन में जो बाय डिफ़ॉल्ट डायलर है उसको रहने देना है और बाकी आपके फ़ोन में जो भी डायलर आपने थर्ड पार्टी इंस्टॉल किए होंगे उन सारे को अनइंस्टॉल कर देना है। या फिर कॉलर से जुड़ा, कॉल आईडी से जुड़ा आपने किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड किया होगा उसको आपको अनइंस्टॉल करना है सबसे पहले। लाइक यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक कॉलर को डाउनलोड किया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे स्क्रीन पर कि यहाँ थर्ड पार्टी हो गया और मेरा जो बाय डिफ़ॉल्ट है ये शो कर रहा है यहाँ पर। तो अभी आपको क्या करना है, इस आईडी को यहाँ से अनइंस्टॉल कर देना है। इस तरह से हम इसे अनइंस्टॉल कर देंगे और अभी जो हमारा फ़ोन का जो प्रॉब्लम था यहाँ पर फिक्स हो जाएगा 100%। आपके फ़ोन में हुआ कि नहीं हुआ फिक्स, आप हमें कमेंट करके बताइए। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।